Hello student, good afternoon, कैसे हो dear student, आप सभी को प्यारा सा good afternoon, I hope आप सभी अच्छे भी होंगे और आपके त्यारी भी अच्छी चल रही होगी तो student आपको बता दे हमारा topic क्या चल रहा है समास समास किसे कहते हैं और यहां कितने परकार का होता यह सब मैंने अच्छे से explain कर दिया है समास बनते कैसे हैं तो आपको बता दे कि समास जो है जो सब्दों के मेल से समास बनता है और कामता परसाजी के द्वारा समास को चार भागों में बाटा गया है और तकपुरुष समास के अंतरगत कर्मधारे और द्वन्ध समास रखे गए हैं तो इस प्रकार से मैंने अब्यभाव समास को भी पढ़ा दिया है, आज का टॉपिक क्या है तत्पुरु समास, अब्यभाव मैंने क्या बता था, कि जब वाक्य के पहले उपसर्ग लगा हो, जैसे उपसर्ग कौन कौन से होते हैं, आ, यथा, वे, बा, भर, गिर, यावत, पर यह सब उपसर्ग होते हैं, यह सब लगा के जो है, आप अब्यभाव बनाते हैं, तो मैंने उसका फिए वीडियो बना दिया है, आज का टॉपिक क्या है तत्पुरु समास, तो चलिए इसको देख लेते हैं कि दत्पुरु समास कहते किसी है, या बनता किसी है, तो तत जमापुरुस इसका जो है उत्तरपद परधान होता है और अब्वेई भाव का कौन सा परधान होता है तो इसका पूरवद परधान होता है परथम पद उसका परधान होता है और तत पूरुस समास का उत्तरपद उत्तरपद के अधार पर पूरे पद की लिंग वचन का न धारण होता है अब देखते हैं कि इसमें जो है दोनों पद संग्या हो सकते है या फिर दूसरा पद किरिया विशेशन भी हो सकता है तो इसका जो है तकपुरुस का कुछ नियम रूल है आप इसको याद रखेंगे और यह किसके अंतरगत आता है यह बेधी करण तकपुरुस समास के अंतरगत आता है एक बार हम आपको पीछे थोल असा दिखाना चाहते है तो इसके अंतर्गत जो को कारख चिंद्धों का परियोग करके बैधीकराण तत्पुरुस बनाय जाता है। इसके अंतरगत में 6 कारख चिंद्धों का परियोग होता है। और वैसे कारक आठ परकार के होते हैं, लेकिन जो है बेधिकरम तत्पुरुस में 6 कारक का परियोग होता है, करता कारक और संबोधन कारक को इसमें छोड़ दिया जाता है, इसमें नहीं लिया जाता है, अब देखते हैं कि इसे बिभक्ति तत्पुरुस भी कहा जाता है, क्यो मैंने दो सब्द लिख रखे हैं तो अब आपको इसको explain कर देते हैं अच्छ से मैंने क्या बताया था यहां उपर उपर बताया था कि इसके यहां पर देखिए दोनों पद संग्या हो सकता है दूसरा पद जो है किरिय विसेशन भी हो सकता है तो यहां पर दोनों सब्द एक गंगा भी संग्या है और जल भी संग्या है इसमें क्या है भूंख जो है संग्या हो जाएगा आपका मरा जो है क्या हो जाएगा यह विसेशन है कि वा भूंख से मर रहा है ठीक है तो आप इस पर कार याद कर सकते हैं अब चलिए शुरू करते हैं कि तत्पुरुस के अंतरगत कौन-कौन से समास आते हैं, तो पहला हो जाएगा कर्म तत्पुरुस, कौन सा कारत का परियोग होगा इसमें, इसमें को बिभक्ति का परियोग होता है, कर्म तत्पुरुस में, अब इसको देखिए, सब्द मोक्ष मोक्ष प्राप्त का क्या हो जाएगा मोक्ष को प्राप्ती हो गया ठीक है गरंथ कार का क्या हो जाएगा गरंथ कार का हो जाएगा गरंथ को लिख देते हैं गरंथ को करने वाला या गरंथ को रचने वाला यह हो जाएगा गरंथ कार मनोहर मन को हरने वाला मनोहर का क्या हो जा जा रही है तो इसका लोप हो जाएगा फिर बन जाएगे यह मनोहर मनोहर में कौन सार तत्पुरुस हो जाएगा तो कर्म तत्पुरुस हो जाएगा और लिखे हैं एक दो और बता देते हैं स्वर्ग प्राप्त स्वर्ग को प्राप्त स्वर्ग को प्राप्त हो जाएगा यहा जाएक डिज़ाई है कि करण तत्बुरुस में से या के द्वारा की विभग्ति का लुब होता है इसने साधन या माध्म के द्वारा को keyboard क्वा the जाता है अब देखते हैं कि करण तक पूरुस के एक्जामपल कश्ट साध्य का क्या ताथ पर हो जाएगा कि कश्ट के द्वारा साध्य यह कश्ट के द्वारा साध्य इसका हो जाएगा कश्ट के द्वारा साध्य कि वहां कश्ट से पीडित है ठीक यह भी लगा सकते हैं यह क कश्ट के द्वारा तो इसमें के द्वारा विभक्ति आया है या से भी लगा सकते हैं कि कश्ट से साथ है या कश्ट के द्वारा तो जहां पे से और या के के द्वारा आये विभक्ति आये तो उसका लोब करके कौन सा समास बनाया जा सकता है तो करण ततपुरुस बनाया जा स से उन्मत मतलब होता है मदिरा मतलब होता है किकदम उसमें मगन हो जाना या मद के द्वारा उन्मत आप कुछ भी लगा सकते हैं तो इसमें सेओक के द्वारा भिभत्ती आये तो उसका परिऊग करण तदव करूस में करते हैं रेखांकित तो रेखांकित में क्या हो जाएगा रेखा के द्वारा अंकित क्या हो जाएगा रेखा के द्वारा अंकित थोड़ा जलजिली लिख रहे है नहीं तो बीडियो बड़ी बन जाएगे student और कभीर रचित तो कभीर रचित तो इसका क्या हो जाएगा कभीर क के द्वारा रचित इसका हो जाएगा कबीर की द्वारा रचित तो इस प्रकार से जहां पर से यके द्वारा की विभक्ति का लोप होता है तो उसका क्या हो जाएगा करण तत्पुरुस हो जाएगा ठीक है अब नेश्ट देख लेते हैं संप्रदान तत्पुरुस संप्रदा ये की विभक्ति का लोब होता है, इसमें जो है दान या पूर्ण रोब से कोई चीज़ दे देना, इसका जब संदिबिछेट करेंगे, तो क्या हो जाएगा, संप्रदान, क्या हो जाएगा, संप्रदान, संजमा प्रदान, तो दान आ रहा है न, तो जिसमें दान और बिग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा देश के लिए भक्ति आप इसमें देख सकते हैं देश के लिए भक्ति तो इसमें के लिए भक्ति का परियोग हो रहा है बिधान सभा बिधान के लिए परिसद बिधान परिसद के क्या हो जाएगा बिधान के लिए परिसद इसमें के ल या गुरु दक्षिना, गुरु के लिए दक्षिना, तो यहां भी के लिए आ रहा है, तो जहां पे के लिए की विवत्ति का लोप हो, वहां पर संपरदान तक्पुरुस होता है, असनान घर, असनान घर का क्या हो जाएगा, नहाने के लिए घर, ठीक, असनान करने का घर, यह यहां पर आप कर्म तत्पुरुस नहीं लगाएंगे, क्योंकि जब कोई चीज दान दिया जाता है, या पूर्णु से अपना कोई चीज किसी को दे दिया जाता है, तो मैंने भिखारी को वस्त्र दिया, ठीक है, या फिर आप कहसे हैं, मा ने बच्चे को टौफी दिया, टौ उसका मतलब होता है, कि इसमें से बिभक्ति का लोब होता है, से अलग होने का भाव, इसमें से अलग होने का भाव, मतलब एक जगहां से दूसरे जगहां पर अलगाव की बिभक्ति होती है, मतलब अलग हो जाता कोई चीज, इससे भय मुक्त, भय मुक्त से क्या हो जाएगा भै से मुक्द तो यहाँ पर मुक्द हो गया किस चीज से भै से तो यहाँ से देखें कि वह डर से मुक्द हो गया तो डर उसका अलग हो गया ठीक है उसके उसका डर अलग हो गया तो किस से अलग हो गया विभक्ति से से ठीक है तो इस प्रकार से इसमें से विभक्ति का लोप ह होता है बंदर छछ खत से कुदा तो आप यहां पर देखे। बंदर छटसे कुदा मतलब अशिवें था इसके बाद नीचे कुदा और पेड़ पर कुदा कहीं चला गया लेकिन और छटसे अलग वह गया तो अपादान उसमें जो है अलगा हो गया, तो यहाँ पे से विभक्ति का लोप होता है, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, अपादान तत्पुरुस, अब देखते हैं, कि जब जब दो लोगों के बीच तुलना की जाए, तो वहाँ अपादान तत्पुरुस होता है, किसके बीच, दो लोगो के बीज जैसे राम स्याम से सुन्दर है तो यहाँ पी कौन सा कारक हो जाएगा अपादान कारक याद रखना अब नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट समास है कि संबंध ततपुरुस संबंध ततपुरुस में का की के रारी रे नानी ने की बिभक्ति का लोब होता है किसका होता है का की के रारी रे नानी ने मामी में ऐसे इस बिभक्ति का लोब होता है अब जैसे आपको लिखा मैंने राष्ट पती तो राष्ट मतल पिता गा दोन नों हो हुँँए पर 강व धा गीता खा एफ परीज़िकya मेरी मेरा तुम्हारा घर उसका घर तो इस प्रकार से हो जाए गा ना का कैसे हो जाता है चलना काम कर, चलना अपना काम कर, ऐसे तो इस प्रकार कर विभक्ति का लोब होता है, दीन बंधु, दीन, दीनों का बंधु, या फिर दीन का बंधु, जो दीन दुखी होते हैं, उनका बंधु, दीनों का बंधु, दीनों का बंधु, इसमें का विभक्ति का लोब हो रहा है कि यहां पर अब बोलेंगे बिद्या के लिए आ रहा है के लिए आ रहा है आले में सोता है घर ठीक है तो यहाँ पे जो है संबन्द तत्पुरुस इसमें नहीं होगा ठीक है इसमें जो है संबन्द तत्पुरुस नहीं हो जाएगा कौन सा संप्रदान तत्पुरुस इसमें संप्रदान तत्पुरुस हो जाएगा सेल दिवात क्या है लोक नायक क्या हो जाएगा कि लोग का नायक ठीक है यहां पर्भू का उल्लेग किया गया है इस प्रकार से आप याद लग सकते हैं आज का लाश्ट देखते हैं अधिकरण तकपुरुस अधिकरण में किसका लोप होता है में और पर का विभक्ती का लोप होता है वहाँ पे कुण सा अधिकरण तकपुरुस हो जाता है अब जैसे सिला लेख सिला लेख है तो इसका क्या हो जाएगा शिला पर लेख ठीक है क्या हो जाएगा सिला पर लेख यानि कि जो पत्थर पर लेख लिखा रहता है जब कोई सडक या कुछ चीज का उस घाटन करते हैं तो उस पर लिखा जाता है अपने नाम आम लिखवाता हैं मन्त्री उगरा तो उसमें हो जाएगा कि उसमें जो पत्थर पल लिखा गया है या पत्थर में लिखा गया है में पत्थर को छेद कर लिखा जाता है तो उसमें में या भर भिभक्ति का लोब होता है सरण आगत का हो जाएगा सरण में सरण में आगत कि कोई चीज कोई आदमी है दिन दुखी है वहाँ किसी गुरू या महत्मा की सरण में चला जाए तो उसी को बोलते है या फिर कोई दिख्छा लेने या फिर कोई दिख्छा लेने चला जाए तो उसी को बोलते है कि वह मेरे स कभियों में स्रेष्ट ठीक है यह हो जाएगा कभियों में स्रेष्ट आप बीती आप पर बीती आप बीती का क्या हो जाएगा आप पर बीती ठीक है मुझ पर नहीं आप पर बीती तो यहाँ पर में विभक्ति का लोग हो तो उसे अधिकरन तकपुरुस कहते हैं और मैंने क्य कि डो लोगों के बीच तूलना हो तो वहाँ पर आधिकारान तफूरुस में तूलना हो, लेकिन, जब दो से अधिक हो जब दो से अधिक ब्रतों के बीच तूलना हो, तो वहाँ पे अधिकरान तक पूरुस होता है concerns, जैसे कि मैं कच्छा में सबसे सुन्दर हूँ ठीक है मैं कच्छा में सबसे सुन्दर हूँ तो यहां पर अधिकरन तत्पुरुस हो जाएगा स्याम कच्छा में सबसे सुन्दर है अधिकरन तत्पुरुस और इसके बाद अगर दो में हो स्याम गीता से अधिकरन तत्पुरु एक बार प्लीज वीडियो जरूर लाइक करें फिर मिलते हैं कल बाई बाई टेक केर